जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से khortha king official पे। आइए शुरुआत करते हैं एक नए टॉपिक पे, और इस टॉपिक का नाम है लोकोक्ति। लोकोक्ति होता क्या है सबसे पहले इसको जानेंगे, उसके बाद इसका और क्या क्या नाम से ये, किस किस नामों से ये जाना जाता है, इसके बारे में हम लोग सबसे पहले समझेंगे। बता दें कि लोकोक्ति को खोरठा में कहा ए, काभैत, कहावत, पटतैर, लोकबाइन, हरावदिया आदि, ये लोकबाइन आदि नामों से जाना जाता है। क्लियर हो गया? फिर से एक बार हम बता देते हैं, लोकोक्ति को खोरठा में काभैत, कहावत, पटतैर, लोकबाइन आदि भी कहा जाता है। ये मुख्य रूप से क्या होते हैं, ये पूर्ण वाक्य होते हैं, यानी ये एक कवितात्मक रूप में होते हैं, जो कि कोई आज से नहीं है, हजारों वर्षों से के कह सकते हैं कि लोगों के अनुभव के आधार पे चल रहा है, और हम लोग क्या है मुंह से सुनते आ रहे हैं, है ना। एक दूसरे से वो आज बोल रहे हैं, कल हम लोग किसी को ये चीज़ सुनाएंगे, परसों फिर वही हमारे बच्चे जो है वो किसी और को सुनाएंगे, अगली पीढ़ी को। तो ये पीढ़ी दर पीढ़ी जो वो एक लंबे समय से ये चला आ रहा है, उसी को हम क्या कहते हैं, लोकोक्ति कहते हैं। क्लियर हो गया? अब ये किस किस से संबंधित हो सकता है, तो बता दें कि किसी तरह के खास घटनाओं से संबंधित हो सकता है, है ना। कई तरीके से इसमें से देखने को मिलता है। तो यहाँ से कई बार सवाल जो वो आपको पूछा जाता है कि यहीं से पूछ लेता है कि कोनो प्रसिद्ध घटना, खास प्रसंग व कोनो लोक कहनी से निकलल सार चाहे सूत्र या वाक्य हो, ओकरा की कहल जाए, और यह सवाल पूछा गया है तो उसको हम लोकोक्ति या तो फिर कहावत कहते हैं। क्लियर हो गया? जैसे नहीं बोलते कि कोई चीज, कोई चीज़ बोलते हैं तो तुरंत ही बोलते हैं कि एगो कहावत है, है ना। तुरंत उदाहरण के रूप में हमको एक कहावत का उदाहरण हमको वहाँ पे मिलता है। जैसे वहाँ पे आपको क्या कि कुछ खाने के लिए मिला, आपने खाने के बाद में क्या कि बाद में बोलने लगे कि नहीं अब ठीक नहीं लग रहा है, नमक इसमें कम है, ये ठीक है, तो वहीं पे तुरंत बोलेगा हाँ अकाल बोकली पोठी तीता, यानी इच्छा पूरा हो जाने के बाद अच्छी चीज़ भी बुरी लगती है, यानी पेट भर गया तो वही चीज़ अब खराब लगने लगा, है ना। तो इसका जो है वो एग्जाम्पल है। एक माघे जाड़ा नाय भागे, कई बार नहीं बोलते हैं कि ठीक है आज हमरा तू नाय दे रही ने, एके माघे जाड़ा ना जाए तोरो जरूरत पड़तो, यानी समय फिर आएगा, एक जैसा समय नहीं रहता है, फिर देखते हैं कि तुमको भी जरूरत पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। अगला इसमें है अनकर धने विक्रम राजा, अनकर धने विक्रम राजा। तो ना बोलते कि कई बार दूसरे के भरोसे घमंड करना, जिसको बोलते हैं सेखी मारना या सेखी बघारना। अनकर धने विक्रम राजा, यानी दूसरे के भरोसे कोई कोई है जो कि अपने पिता पिता के भरोसे काफ़ी घमंड करता है कि नहीं हमारे पिता ये है वो है, कोई बोल रहा है कि हमारे मामा विधायक है, हमारे चाचा ये है, दूसरे के भरोसे में वो अपना क्या है ये नहीं बोलेगा, लेकिन हमारा वो ये है, हमारा ये वो है, ये इस तरह से बोलना, तो उसी को बोला जाता है दूसरे के भरोसे घमंड करना, यानी अनकर धने विक्रम राजा, कि किसी दूसरे के धन पर आप राजा नहीं कहलाएंगे जब तक आपके पास वो स्वयं का ना हो।
पानी भरे से प्यासे नाय मोरे। अब देखिए इसका दो अर्थ निकलता है, ठीक ना। यहाँ पे एक दो त-, दो टाइप से यहाँ से सवाल बनता है। एक तो पूछा गया कि पानी भरे से प्यासे ना मोरे, यानी जो किसी की भलाई करता है उसको हमेशा फल मिलता है, उसको कभी कमी नहीं होता है। ऐसा नहीं कि कोई अगर किसी धन संपत्ति को किसी गरीब को दे दिया, कभी दान कर दिया या किसी की मदद कर दे, कर देते हैं तो उसको कमी नहीं होता है जीवन में कभी। एक तो इसका अर्थ ये निकलता है। और दूसरा एक और यहाँ से पूछा जाता है कि पानी भरे से प्यासे मोरे, वहां पे नाय हटा करके पूछ लेगा कि पानी भरे से प्यासे मोरे, यानी जो कमा रहा है पैसा वही उसका उपयोग नहीं कर पा रहा है ढंग से, खा नहीं, खा, वो नहीं खा रहा है, खाने के ब-, उसके बदले में दूसरा कोई ऐश मौज कर रहा है, तो उसको बोला जाता है पानी भरे से प्यासे मोरे, यानी जो पानी भर रहा है वही प्यास से मर रहा है। एक तो इसका ये अर्थ निकलता है। और एक होता है कि पानी भरे से प्यासे नाय मोरे, यानी जो किसी की भलाई करता है उसका फल हमेशा उसको मिलता है। ये दोनों चीजें याद रखना है। गाय ना गोरू बिहान ले सूते घरू, गाय, गाय ना गोरू और बिहान ले सूते हरू, यानी गैर जिम्मेदार आदमी निकम्मा होता है, जिसके पास कोई जिम्मेवारी नहीं होती है, उसके वो जो व्यक्ति होता है वो क्या होता है, निकम्मे के बराबर होता है। तो इसीलिए हमेशा किसी जी-, किसी भी व्यक्ति के पास एक आपका कोई भी ए, उम्मीद होना चाहिए, कोई एक होना चाहिए, उद्देश्य होना चाहिए आपको पूरा जीवन जीने के लिए। अगर आपके जीवन में कोई उद्देश्य ही नहीं है तो फिर वो जीवन जीने से बराबर कह सकते हैं कि एक आप जानवर की भांति अपना दिन जो वो काट रहे हैं अपने जीवन का, तो उससे कोई फायदा नहीं है, है ना। तो इसका सही आंसर ये आपको याद रखने हैं। अगला है अजवायर सूखे गधा मेलान। अजवायर सूखे गधा मेलान, यानी बैठा बनिया क्या करता, इस टीन का माल उस टीन में और ये उस टीन का माल फिर दूसरे में। कई बार होता है कि कुछ अगर काम नहीं होता है तो क्या करेंगे, ए, कोई वस्तु इसमें रखा हुआ था इसको उझल करके इसमें कर दिए, फिर इससे उझल करके अकर में कर दिए, फिर अकर से मन कर को ना अकर में ठीक लग लो। या तो कहीं पे आप बैठे हुए हैं, ये वाला सामान उठा करके यहाँ रख दे, ए, ये वाला सामान ना ठीक लग रहा, ये वाला यहाँ उठा के रख दे, ये वाला यहाँ ठीक स्वभाव कर दो, यानी कुछ भी काम नहीं तो फालतू के काम है ये सब करते रहना, ठीक है। मरले वैद और बिकले गहकिया, कहावत ये है कि जब आप किसी चीज़ को, ए, कोई चीज़ अगर कहीं समाप्त हो जाएगा, वो काम खत्म हो जाएगा, उसके बाद कई लोग मिलेंगे, अरे हमको बोला रहता हम कर दे रहते। तो मरले वैद यानी कोई मर गया तो वैद खूब मिलेगा वैद कि अरे वो तो इलाज उसका अच्छा से करता है। और बेचले गहकिया, अगर आपका कुछ सामान है और वो बिक गया तो उसके बाद आपको कई गहकी आएंगे कि हमको दे देते, हम ज़्यादा पैसा देते। तो वही है कि समय पर काम ना आना, है ना, समय पर काम का ना होना, ठीक है। यहाँ पे शाम का समय पर काम का ना होना उसी को बोला गया है।
बापे पूत प्राप्ते घोड़ा ना कुछ तो थोड़म थोड़ा। कहावत बहुत बार आपने सुना होगा, है ना, कि खानदान वंश का प्रभाव जो वो कुछ ना कुछ जरूर देखने को मिलता है। हो सकता है कि कुछ कुछ ऐसा प्रभाव होगा किसी आधार पे, चाहे वो बोलने के आधार पे, चाहे वो काम करने के ढंग से, चलने के ढंग से, उसके पहनावा के ढंग से, या तो और किसी आधार पे। कोई एक होता है कि उसके पिताजी कॉमेडियन के रूप में होते हैं तो उसके बच्चे भी ठीक उसी प्रकार से देखने को मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं उसका प्रभाव, अगर पिताजी बदमाश है तो बच्चे में भी थोड़ा बहुत प्रभाव जरूर देखने को मिलता है। तो यही है, बापे बाते बापे पूत प्राप्ते घोड़ा ना कुछ तो थोड़म थोड़ा। ठीक है, तो ये चीजें आपको याद रखनी है। आगू नाथ न पे, पीछू पघा, जिसके आगे पीछे कोई नहीं होता है उसको बोला जाता है आगू नाथ न पीछे पघा पघा। ठीक है, ना ही आगू न में नथ है ना ही पीछू में पघा है। ठीक है, तो उसके यानी जिसके आगे पीछे में कोई नहीं है। बारह राजपूत तेरह चूल्हा, यहाँ पे किसी भी जाति सूचक का शब्द अगर प्रयोग किया जाता है, ऐसा आपको बहुत सारा मिलेगा कहावत और मुहावरा में। तो यहाँ पे आपको जातियों से नहीं जोड़ना है, कभी ये आप जाति से जोड़ करके ये नहीं देखेंगे, इसे जो वो आप एकमात्र कहावत और मुहावरा के आधार पे आप इन चीज़ों को पढ़ करके याद रखेंगे। ठीक है, तो इसका अर्थ होता है क्या, देखिए बारह लोग हैं और तेरह मत है, बारह लोग हैं और तेरह मत है, तो इसी को बोला गया है विभिन्न मत, यानी घर में चार लोग हैं और चारों का अलग अलग मत है, तो उसी को यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में इसका बताया जाता है कहावत के रूप में। अगला इसमें है अघन सुखे फूलल गाल फेर बहुरिया ओहे हाल। यह सवाल जेएसएससी के एग्जाम में पूछा गया है कि धन होने पर अहंकार करना और फिर से पुराना वही हाल पे हो जाना, है ना, कि कुछ दिन के लिए तो बहुत शौक मौज कर लिया, फिर पता चला कि फिर वही दिन पुराना आ गया। तो वही है अघन सुखे फूलल गाल फिर बहुरिया ओहे हाल। अरंडी बोने बिलार बाग, यह भी सवाल जो जेएसएससी में कई बार पूछा गया है कि मूर्खों मूर्खों के बीच में कम जानकार भी ज्ञानी माना जाता है, जैसे अंधों में काना राजा। अब यहाँ पे दस आदमी बैठल हथू और दसों जो वो आंधर हथू, दस में दसों सब आंधर हथू, ओकरे में एक आदमी आ गलो जे कि काना है, यानी एक आंख तो कम से कम दिखाए रहे, तो बोलते कि चल कम से कम हमने से तो बढ़िए नो, हमने तो सब आंधर ये तो कम से कम काना हो, एक तो एक तो कम से कम ओकरा दिखाए रहे। तो यानी अंधों में काना राजा, जो मूर्खों के बीच में अगर एक थोड़ा बहुत भी जानकार व्यक्ति पहुंच जाता है तो उसी को जो वो अच्छा पद मिल जाता है कि हाँ हाँ भाई वो बहुत बहुत जानता है, क्योंकि बाकी लोग समझ ही नहीं रहे, तो उसका महत्व समझेंगे तब तो। तो इस तरह से आपको चीज़ें याद रखनी है। अरंडी बोने बिलायर बाग। चलिए अगला सवाल है, बेल पाके तो कौआ बाप के की। कई बार बोलते हैं कि लंका में सोना सो, ए, सोना सस्ता है, हमरा हमरा ओकर से की फायदा, यानी बेल पाके तो कौआ बाप के की। अपनी क्षमता से बाहर की उम्मीद उचित नहीं है, जो हमारे क्षमता के अंदर है ही नहीं तो उससे हमको क्या अफ्रीका में हीरा सस्ता हो, यानी वहाँ ढेरी हीरा मिलो, सस्ता भी मिलो। अरे भाई अफ्रीका हम जाएंगे तब ने, तो है बहुत कुछ। तो बेल पाके तो कौआ बाप के चीज। अब जकर दांते ना हो ओकरा मटर और बूट से की मतलब। तो वही कहावत, दादी दादी वहाँ बैठी थी, आया उसका पोता और बोलता कि दादी आज बहुत बढ़िया भूंजा भूंज रही हो। दादी बोलते कि बेल पाकल तक कौआ बाप के की, हमरा ओकर से की मतलब, जब हम खाइए ना पारब, जब हमारे दांते ना आए तो फिर की ओकर से फायदा। तो इस तरह से चीजें आपको याद रखनी है। पखल सीझे ना मूर्ख बुझे ना, तोरा ना बोलते कि तोरा तोरा समझाना यानी पखर ए, पत, न तब पत्थर सीझे ना मूर्ख बुझे, तोरा समझावे से बढ़िया हो दिल्ली पैदल जाना। यानी जिद्दी व्यक्ति लोग को अपने अ-, अड़, बात पर अड़े रहते हैं, वो दूसरा कुछ मानेंगे ही नहीं, लाख कुछ उसको समझाइए लेकिन वो आपन बात पर अड़ल रहतो ना, यह ठीक हो और हम ठीक ही हो, दोसर के बात ना मानबो। गिदर ले झुनझुना भारी, ठीक है, गिदर ले झुनझुना भारी यानी कम वस्तु वाली वस्तु, ए, कम मूल्य वाली वस्तु के लिए अधिक खर्च करना। एगो सामान हलो दस टका के, दस टका के सामान हलो, के तोरा कह दलको कि वहाँ चल जो, जैसे यहाँ मान लेते हैं कि अभी हम हजारीबाग में, अभी हम हजारीबाग में, आपने क्या किया कि यहाँ पे एक फ्रिज खरीदा, एक यहाँ पे आपने क्या किया फ्रिज खरीदा, फ्रिज यहाँ पे आपको क्या कि मान लेते हैं पंद्रह हज़ार में मिल गया, पंद्रह हज़ार में मिल गया। कोई बोला कि नहीं भाई रांची गया रहता ना तो रांची में तुमको कम में मिल गया रहता, वहाँ तो चौदह हज़ार में मिलता है या तेरह हज़ार चौदह हज़ार में मिल जाता है। ठीक है भाई चलो कोई बात नहीं। वो क्या किया व्यक्ति चल दिया रांची। पहले तो वो दो दो सौ चार सौ पाँच सौ रुपया खर्चा उसका भाड़ा पे, बोला कि भाई फ्रिज लेना है तो अकेले तो जीवे ना, एक दो आदमी ले ले गलो, तो दो आदमी आर ले गलो तो एक हज़ार भाड़ा में खर्चा हो गलो, तो चौदह और एक पंद्रह हज़ार तो यहीं हो गलो। ओकर बाद अब फ्रिज तो ले ललको, अब लेगबो कैसे, तो गाड़ी फिर करे लो, तो गाड़ी वास्ते फिर दो हज़ार कर ललको, दो हज़ार में गाड़ी हो गलो, तो यानी पंद्रह और दो सत्रह हज़ार। उल्टा पड़लो कि हलो पंद्रह ए, पंद्रह हज़ार के ले ललको आर सत्रह हज़ार में। तो वही हाल है, गिदर ले झुनझुना भारी, यानी चीज वस्तु मतलब कम मूल्य वाली वस्तु के लिए अधिक खर्च कर देना। कई बार ऐसे लोग होते हैं कि कई बार आपने कहावत सुना होगा कि एक नंबर प्लेट के लिए, एक नंबर प्लेट के लिए लोग एक एक लाख रुपया, पाँच पाँच लाख रुपया, दस दस लाख रुपया खर्चा कर देते। अरे भाई का उससे मतलब, नंबर प्लेटे ना है, और कौन सा तो नंबर प्लेट से एकदम पूरा, अ, संविधान में जगह मिलेगा। आखिर में वो तो, वो भी, वो भी तो एगो नंबर प्लेट जैसन जब जरूरत कब पड़तो, जब तू बदमाशी करबी तब, चोरी करबी तब तो नंबर प्लेट के मतलब, और नहीं तो ककरा मतलब है तो नंबर प्लेट से। चल आगे चलते हैं, अगला सवाल है, आपन घरे कुकुर बरियार, कि हाँ आपन घरे तो कुकुरो बरियार हो वो है, यानी क्षेत्र विशेष पर वर्चस्व होता है, अधिकार होता है, हर क्षेत्र में अपना अधिकार होता है। अगर पानी में चल जाइए तो पानी में मगरमच्छ जो है वो अपना दिखा देगा कि हाँ भाई हाँ, पानी का तो हम ही शेर शहंशाह है। जंगल जाइए तो वहाँ पे आपको शेर आपको दिख जाएगा।
पे अगर कहीं वही पिंजरा पिंजरा में आ गया तो पिंजरा में मानो व्यक्ति जो वो आदमी आदमी वहाँ पे बरियार हो गया। दूसरे जगह पे चल गए तो कई ये सारी चीज़ें होता है। तो हर जगह पे अपना अधिकार, विशेष अधिकार होता है, अपने क्षेत्र पर, क्षेत्र विशेष पर अपना अधिकार होता है और वर्चस्व होता है उसका। एक आंखी काजर एक आंखी कोरा। कई बार देखते होंगे जब अच्छा से आपको कहीं पे भेदभाव हो रहा है तो ये बातें निकल करके आता है कि एक आंखी काजर एक आंखी कोरा, यानी भेदभाव का बर्ताव करना, एक समान जैसा बर्ताव नहीं करना, उसी को बोला गया है एक आंखी काजर एक आंखी कोरा। तो ये आपको याद रखना है। अपने गेल नौ हाथे पाघा ले ले गेल, ये भी आपने सुना होगा कि आपने तो गेबे करा लेकिन नौ हाथे पाघा लले गले, यानी अपने तो गया गया साथ में और लोगों को भी बर्बाद करते गया। तो इसका आंसर है आप गए पर दूसरों को भी बर्बाद बर्बाद किया। ठीक है, तो अपने तो गया ही, दूसरों को भी बर्बाद करते गया। अर्जे भगवाएं और खाए धोतियाँ, यानी अरज रहा है कोई और और खा रहा है कोई और। इसके बारे में एक और हमने एग्जाम्पल बोला था कि जे पानी भरे से पियासे रहे, है ना, जे पानी भरे से पियासे रहे, पियासे मोरे, यानी अर्जे भगवाए और खाए धोतियाँ, अरज रहा है कोई और व्यक्ति और खा रहा है कोई और व्यक्ति, तो इसी का ये कहावत है। कामेक धाम है चामेक नाय। लोग बोलते हैं ना कि ऊपरी दिखावे का महत्व नहीं होता, उसके गुण का महत्व होता है। आपके अंदर क्या गुण है, आप देखने में कितना स्मार्ट है ये बहुत मायने नहीं रखता है, आपके चेहरे कितने अच्छे हैं ये मायने नहीं रखता, आप कितने महंगे कपड़े पहनते हैं ये कोई मायने नहीं रखता। मायने रखते होंगे उन्हीं लोगों के लिए जो इन लोगों का महत्व केवल उतना ही समझते हैं, तो उन लोगों के पास आपका महत्व हो सकता है। लेकिन एक ज्ञानी पुरुष के पास में हमेशा गुण का महत्व होता है, ज्ञान का महत्व होता है, उसके व्यवहार का महत्व होता है, ना कि उसके पहनावा का और शरीर का महत्व होता है, है ना। तो यहाँ पे इसी का कहावत है, कामेक दाम है चामेक नाय। जेकर बांदर सेहे नाचवे जाने। बहुत बार हो लोग एक ताला खोल रही खोलिए ना रलो, बोले भाग तोर से कहाँ खुलतो, जेकर बांदर लगे ओहे नाचवे जाने, तोर से ना होतो, और वो आ, वो एलो और तुरंत खोल दलको। यानी जो चीज़ का परिचित है उसके बारे में वही कह सकता है, हर कोई नहीं बता सकता है। तो जिस चीज़ के लिए जो व्यक्ति उस चीज़ से परिचित है वही उस काम को कर सकता है। ये सारी बातें आपको याद रखने हैं। टिटहिंग एक भरोसे सड़क टेकाए। टिटहिंग बोलल जाए एक पक्षी के, है ना, टिटहिंग, ये टिटहिंग टिटहिंग मतलब ए, बोलो है टिटही टिटही कर ले चलता है सड़क में, तो वही बोला गया टिटहिंग भरोसे सड़क टेकाए, यानी कम क्षमता वाले व्यक्ति को बड़ी जिम्मेवारी देना ये एक तरह से पूरी तरह से अव्यवस्थित होता है। अब जे जे आदमी कहियो एगो दू चक्का मोटरसाइकिल ना चलेले हो, ओकरा तू दे देबही बड़का ट्रक चलावेल, तो कैसे चले? तो तो बस वही कहावत है, यानी क्षमता से कम क्षमता वाले व्यक्ति को अगर बड़ी जिम्मेवारी दे देंगे तो पर मतलब वही है, हाँ, उसको पहले ट्रेन कीजिए, उस चीज़ को उसमें उस पटरी पर लाइए कि हाँ भाई अब ये सीख गया, उसके बाद आप दे दीजिए, ठीक है। लेकिन पहले दे दीजिए, जो कभी देखबे नहीं किया है तो कहाँ से करेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखना। चलिए, गधा पिए घिटर के, गधा पानी पीता है लेकिन हीड़ के, ये कहावत भी आपने सुना होगा। यानी मूर्ख व्यक्ति करता है जरूर, लेकिन थोड़ा देर से समझता है। काम वही करेगा लेकिन पहले उसको घुमा फिरा लेगा, इधर उधर नानुकुर कर लेगा, उसके बाद फिर वही काम करने आएगा। तो गधा पानी पिए लेकिन घिटर के, बस वही हालत है। दूसरे चीज बसे, दूसरे चीज बसे। हुआ क्या चाहिए कि एक व्यक्ति को हमने बोला कि लो खा लो, बना हुआ चावल सब्जी बना हुआ खाएगा? बोला हट, चावल सब्जी खाएंगे, तुम खाओ। वो नहीं खाया। आगे गया, पता चला कि उसको कहीं कुछ नहीं मिला, फिर वापस आया, बोला कि चलो दे दो यही खा लेते हैं, चलो दे दो यही खा लेते हैं, आज चलो कुछ नहीं मिला, दिन भर भूखले हैं। तो यही है दूसरे चीज, दूसरे चीज बसे, यानी जिस चीज का बेकार समझा जाता है वही समय पर काम आता है। कई बार आपका घर में कुछ ऐसा वस्तु होगा जो उसका समय पर महत्व नहीं देते हैं लोग, ऐसे फेंका हुआ है, बेकार समझा हुआ है, लेकिन समय पर उसका इतना महत्व होता है, इसके जगह पे अच्छे अच्छे बात, महंगी महंगी चीजें काम नहीं आता है और उस समय वही काम आता है। कहावत समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ते हैं और आते हैं अगले सवाल पे। बूढ़ा बिना घर नाय और काड़ा बिनु हार नाय। बूढ़ा बिनु घर नाय और काड़ा बिनु हार नाय। कहावत बोला गया कि जिस घर में वृद्ध व्यक्ति नहीं होता है ना, वो घर जो है वो थोड़ा सूना सूना, बूढ़ा और बच्चा ये दोनों का ही तो संगम होता है घर पे। जब तक बूढ़ा और बच्चा का संगम नहीं मिलेगा घर में तो वो घर घर नहीं होता। और काड़ा बिनु हार ना है, जब तक आपका काड़ा नहीं है तब तक हार हार अच्छे से नहीं जोत सकते। यानी हुआ क्या कि अपना सुबह सुबह पानी पड़ा या रात को पानी पड़ा, आपको जरूरत पड़ गया हल जोतने के लिए, चार घर में गए कि आप ए, दे दीजिए हमको हर एक काड़ा, हमको हल जोतना है। बोले ना पहले हम आपन करबो तब ने। फिर दूसरे के पास गए, वो भी वही चीज़ बोला कि ना भाई पहले हम अपन खेती बाड़ी कर लेबो तब तोरा देबो, कल रात रात के पानी पड़ल हो हम ना देबो। तो वो समय पर कोई नहीं आया, लेकिन आपका था, जब मन किए खोल करके निकल गए और जब मन किया हर नार दिए। तो ये स-, ये बातें कही गई हैं। साथ ही साथ एक और कहावत, बड़ी ही दिलचस्प कहावत है, कहानी है कि एक बारात जाता है तो बारात में क्या होता है ना कि बारात में बोला जाता है कि आपको 80 व्यक्ति आना है, लेकिन 80 में से 80 जवान आने हैं, कोई भी बूढ़ा व्यक्ति को नहीं लाना है। अब 80 व्यक्ति में 80 को आना है, इसलिए आना है क्योंकि वहां पे जब जाता है तो बोलता है कि चलो भाई ठीक है, चलो जब बोला कि जवान जाना है बूढ़ा नहीं जाना है, तो कुछ बोलते कि कुछ तो बात जरूर हो, एक वो बूढ़ा ले चल। एक वो बूढ़ा को क्या करते हैं, ट्रंक में यानी बक्सा में भर के लेते जा, बक्सा में भर करके एक बूढ़ा को लेते जाती। वहां गलती तो पता चलो कि ना 80 आदमी के 80 को खस्सी हो और 80 बोझा कतारी हो, सब खा के खत्म करना हो। अब सब आदमी की हालत खराब, अरे बाप एक आदमी एगो खस्सी कैसे खा पारतो और एक आदमी एक बोझा कतारी कैसे खा पारतो? तो बोलो कोई बात नहीं, चल बाबा पूछो। ये अलथुन सब बक्सा ट्रंकवा पास कि बाबा एक बात कहल खोजियो कि की बोल से देखी ने अस्सी आदमी आयल हियो और अस्सी का आदमी बोल रहा कि अस्सी आदमी के अस्सी गो खस्सी हो और अस्सी बोझा कतारी कैसे खत्म होतो? कल के दैत बोका जो एगो खस्सी काट दियो और सब आदमी खाए शुरू करियो, एक एक दो दो पीस होतो और आटतो नहीं, तुरंत खत्म हो जतो। फिर दूसर का काट दियो और बेहतरी खाइयो, एक बोझा कतारी निकाल दियो, खोल दियो और सब आदमी मिल के खा लियो, पता तो चलतो है ये नहीं। गया वो लोग उसी तरह से किया, पता चला कि सही बात है, लोग ने खा भी लिया और उस तरह से एहसास भी नहीं हुआ कि हम इतना खाए सो। तो यही कहावत है कि जो वृद्ध व्यक्ति का दिमाग होता है वो समय पर काफ़ी ज़्यादा काम आता है, है ना। तो समय समय पर इन लोगों के पास में बैठा कीजिए, काफ़ी अनुभव मिलेगा। और ये कहानी कहावत जो है ना, मुहावरा, जब आप वृद्ध व्यक्ति के पास बैठेंगे तो आपको ऐसे ही याद आ जाएगा। चलिए अगला कहावत है, गाँव कन्याएं सिंधन चट्टी, यानी दूर की चीज़ें अच्छी लगती है। जैसे नहीं बोलते कि दूरे ढोल सुहावन, ढोल हलो गाँवों में लेकिन लानलथू दूर के ढोल, तो दूर के ढोल कोनो तरी बजा लो ने कहतो ना ना बहुत बढ़िया बज रहो, काहे कि वो दूर से आयलो। और ए, आर कहावत है घर घरे मुर्गी दाल बराबर, यानी घर के सामान हो तो कोई ओकर वैल्यू नहीं, वह चीज़ अगर बाहर से अलो तो ओकर बहुत बढ़िया हो। तो ओकरे कहल गेल है गाँव में कन्या सिंधन चट्टी, यहाँ गाँव में कन्या जो हो सिंधन चट्टी हो। तो दूर की चीज़ें अच्छी लगती है, घर के सामान का वैल्यू नहीं होता है। हरदिक रंग और परदेसिक संग एक के रकम, यानी आसानी से जो चीज़ें प्राप्त होती है ना वो टिकाऊ नहीं होती है। कई लोग ऐसे महत्व कर, कोशिश करते हैं कि हम कम मेहनत में चीज़ें जो वो जल्दी से प्राप्त कर लें। हो सकता है कि आपको प्राप्त हो जाए गलत तरीके से, जल्दी जल्दी हो सकता है, लेकिन वो ज़्यादा दिन टिकेगा नहीं। इसीलिए जो आप चीज़ें मेहनत करके प्राप्त करते हैं वो हमेशा आपका एक आधार स्तंभ के जैसा काम करता है, वो हमेशा आपके साथ रहता है, वो कभी खत्म नहीं होता है। तो याद रखेंगे, आसानी से जो प्राप्त चीज़ें होता है वो कभी टिकाऊ नहीं होता है। कानी गाय बामन दान और बामन कहे लइए आन। एकर कहावत की है यानी मुफ्त की चीज़ कैसी भी हो उसको क्या प-, क्या देखना है, चलो ना ले आओ। तो मुफ्त की चीज़ें जो भी हो उसको उठा करके ले आना, यानी कानी गाय बामन दान और बामन कहे लइए आन। तो क्या उसमें क्या देखना है कि फ्री का मिल रहा है तो चलो लेते जाओ। अगला इसमें है खेत खाए गधा मार खाए जोल्हा, यानी करे कोई और भरे कोई। खेत खाए गधा और मार खाए जोल्हा, तो करे कोई और भरे कोई। देखिए यहाँ पे बोले ना कि लगभग कहावत जो वो लगभग सभी जातियों पर एक कहावत आपको मिल जाएगा, लगभग सभी जातियों पर, ठीक है। अब ये कहावत किस आधार पे तैयार हुआ है, हो सकता है कि वृद्ध लोगों, लोग टारगेट किए होंगे कि भाई हमरे जाति पर बना तो हम भी कुछ नया कहावत बना देते हैं, क्योंकि आखिर में ये सब कहावत हम मुंह से ही सुनते आ रहे हैं, किसी का लिखित प्रमाण तो है नहीं कि उसका एक किताब बना हुआ है और ये वो किताब में दिया हुआ है। वहाँ पे भी एक उदाहरण के रूप में ही शामिल किया जाता है इन चीज़ों को, तो आप आसानी से ये सारी चीज़ें याद रखेंगे। दूर के ढोल सुहावन, दूर की चीजें अच्छी लगती है। अगला है ऋण करके सोना, ऋण करके काने सोना। कई बार ऐसा चीज हुआ कि आपने खाने का बहुत अच्छा मन किया, आपने कर्ज ले लिया। आपने क्या किया, कर्ज ले लिया। कर्ज लेकर के अच्छा अच्छा खाना, ए, खाना, खाना खा रहे हैं। बाद में पता चला कि इतना कर्ज बढ़ गया कि अब जो भी घर द्वार था वो भी बेचना पड़ा और घर से भागना पड़ा। ऋण कीन के काने सोना, पैसा घर में एक रुपया नहीं है, कर्जा कर्जा करके और पत्नी का जेवर बना दिए, पत्नी का जेवर बना दिए। तो ओकरे कहावत है ऋण कीन के सोना। और यहाँ खाए ठेकान ना हो और यहाँ कर्जा करके जेवर बना रहा तू, तो वो वो सबके क्यों हुआ है, आगे चल करके सबसे बड़ा धोखा खायल पड़ो है। ठीक है। पोसले कुकुर काटे है, जिसे सब कुछ माना वही धोखेबाज निकला। यानी कई बार आपको ऐसा व्यक्ति मिलेगा जिसको आप, जिसको आप बहुत अच्छा मानते हैं, लेकिन वही आपको धोखा दे करके आगे चल जाता है। निबरेक मौगी सबके भौजी, कमजोर आदमी सबके लिए धोखा का पात्र होता है। कमजोर पहलथुन सब आदमी आके गदगदा के दे के चल गलथुन, यानी जे लो एगो एक कुंबा दे दलको, लेकिन वह निब एक तनी बढ़िया आदमी जा करके छू के देखा तो ना पारतो। तो निबरेक मौगी सबके भौजी, यानी कमजोर आदमी के सबके धोखा के पात्र बनता है, यानी सबके सबका धोखा का पात्र बनता है, सबको उसको सताता है। गुरा फूटले दुख बिसरे, जरूरत पड़ा हमको पैसा का, हमने किसी से मांग लिया, हमने पैसा लिया, काम हमारा निकल गया, फिर हम भूल गए कि उसको पैसा भी देना है। तो गुरा फूटले दुख बिसरे, जैसे गुरा फूट गलो दुख कैसे खत्म हो गया क्या याद पता, यानी काम बन जाने के बाद उसका उपकार याद नहीं रहता। लेकिन उन लोगों को हमेशा उपकार याद होना चाहिए जो समय पर काम आने वाले लोग होते हैं, उनके बारे में हमेशा सोचना चाहिए। काल्हुक बनिया आजुक सेठ, यानी अपने पुराने दिन को भुलाया जाना, है ना। काल्हुक बनिया आजुक सेठ यानी अपने पुराने दिनों को भुलाया जाना। अगला है अनकर चूका अनगर की पांडे बाप के पांडे बापेक लागल की, है ना। अनकर चूका अनकर घी पांडे बापेक लागल की, यानी मुफ्त की चीजें अच्छी लगती है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखना है। अगला है करिया आखर भैंस बराबर, करिया आखर भैंस बराबर, नहीं बोलते कि करिया अक्षर भैंस बराबर की बते तो पढ़ के और लिख के, जब कुछ पढ़ ले लिख ले ना हो तो, या तो फिर आंधरा जैसन दिन तैसन रात, यानी जो अंधा व्यक्ति होता है जैसे उसके लिए दिन है वैसे रात है, उसको क्या पता कि दि-, ना दिन में उसको दिखाई दे रहा है ना रात में दिखाई दे रहा है, तो उसको दिन रात से क्या फायदा, सब एक दिन एक दिन जैसा है, सब बराबर है। यानी मूर्ख के लिए जो वो अच्छा बुरा सब एक समान है। अब उसको समझाइएगा कि ई खराब हो और ई बढ़िया हो, ओकरा की पता, ओकरा बेस और बढ़िया से कोई जब अर्थे ना पता कि कौन बेस और कौन खराब है से, तो ओकरा समझा करके कोई फायदा नहीं। चलिए, परिकल बामना घुर घुर अंगना, यानी आदत जो वो बुरी बला है। कहीं भी कोई भी आपका गलत आदत एक बार लग गया तो उस चीज़ को आप बार बार करने का प्रयास करेंगे और वो आपको आगे चल करके एक बहुत बड़ा धोखे का शिकार होंगे। अगला सवाल है कि आपने बांझ तो पड़ोसियों बांझ, यानी अपने ही तरह दूसरों को भी समझना, जैसा अपने है उसी तरह से दूसरों को भी समझना। तो उसी का कहावत है आपने बांझ तो पड़ोसियों बांझ।
अगला है एगो हर्रे और गोटे गांव खोखी, नहीं बोलते एक अनार सौ बीमार, एगो हर्रे और गोटे गांव में खाखी खोसी खोखी हो गलो सबके कि हमरो एक हर्रे दे। अरे भाई एक एक हर्रे है तो सबके कहाँ से दबो, यानी एक ही चीज पर सभी का भरोसा। तो उसी को बोला गया एक हर्रे और गोटे खाओ गोटे गांव खोखी, यानी एक ही चीज पर सभी लोगों का भरोसा होना या सभी पर लोग आश्रित होना। जितना के बबुआ उतना है उतना के झुनझुना, यानी जितना का जरूरत का सामान नहीं है उससे ज़्यादा अधिक खर्च कर दिया हमने। अभी हमने एक नंबर प्लेट का उदाहरण बताया था, एक छोटा सा नंबर प्लेट के लिए लोग लाखों लाखों रुपया खर्चा कर देते हैं, हजारों रुपया, क्या उससे फ़ायदा, एक नंबर प्लेट ही तो है। अघन महीना चुटरी बिहा, यानी जो संपत्ति होने पर जो है वो अहंकार हो ही जाता है। अघन महीना चुटरी बिहा, तो इसका अर्थ क्या है, संपत्ति होने पर अहंकार हो ही जाता है। झूर हिलैले बाघ डराए, कि झूर हिलैले की बाघ बाघ डरे तो उनकी, यानी कमजोर आदमी जो वो बड़ा लोगों को कु, कु, कुछ नहीं बिगाड़ पाता है, है ना। तो कमजोर व्यक्ति जो वो बड़े लोगों का कुछ भी नहीं बिगाड़ पाता है और हमेशा इसीलिए तो वो शोषण का शिकार हमेशा होते हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है। अगला है गामेक जोगी जोगड़ा आन गांव में सीध, यानी नज़दीक की चीज़ें मूल्यहीन लगती है और दूर के दूर के चीज़ें अच्छा लगता है, दूर के ढोल सुहावन, वही वाला कहावत है, है ना। तो गाँव एक जोगी जोगड़ा और आवे गान के आन गांव के आन गांव में सीध, तो वही चीज़ है। अगला है अनारी जोते कनारी और सियान जोते बहियार, यानी सीधे साधे लोग जो वो हमेशा ठगे जाते हैं। अनारी जोते कनारी और सियान जोते बहियार, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। जो अनारी लोग होते हैं वो कनारी, और कनारी किसको बोलते हैं, दलदल क्षेत्र को, है ना, उसको किसको बोलते हैं, दलदल क्षेत्र को। और सियान जोते बहियार, और जो मन सियाना होता है, जो चालाक होता है, वो जोतता है बहियार, ठीक है। जितना के मुर्गी ना है उतना के पुदकाए, या तो कई बार आपने सुना होगा जितना के मुर्गी ना ओकर से ज़्यादा मसाले, तो यानी जितना फालतू का खर्च उसको मान सकते हैं, है ना। कुकुर भूखले की बदरी फाटे, तो कई कई बार बोलते हैं कि कुकुर भूखले की मतलब बदरी फाट तो उनकी, यानी कमजोर आदमी के जोर जोरगर आदमी से डरे डर नहीं होता है, है ना। तो कमजोर व्यक्ति से कोई भी नहीं डरता है, तो वही वहाँ पे बोला गया कुकुर भूखले की बदरी फाटे। अगला है गोड़ नाय करे गोड़ नाय चले कैरक भार, यानी ताकत क्षमता से अधिक काम करने की जिम्मेवारी लेना। होता क्या कि आपके पास क्षमता कुछ है, आपने डेली मान लेते हैं कि कोई भी काम कर रहे हो, मान लेते हैं कि आप इतना काम कर रहे हैं, आपने भार ले लिया इतना बड़ा, इतना बड़ा भार ले लिया, तो आपके ऊपर में बोझ हो ही जाएगा। यानी गोड़ ना चले कैराक भार। जब आपके ऊपर में जब भार जितना आप ले सकते हैं उतना अगर ले लिया, उसके बाद थोड़ा सा भी अगर अधिक मिल गया, एक तिनका का भी भाव अधिक पड़ गया ना आपके ऊपर में, तो वो बहुत भारी लगेगा। तो वही यहाँ पे बोला गया। चाम सुंदर ना काम सुंदर, बाहरी सौंदर्य का महत्व नहीं होता है, गुण का महत्व होता है, है ना। आपका काम प्यारा होता है, आपका शरीर प्यारा नहीं होता है, आपका गुण का महत्व होता है, ठीक है। अनगरजुग बिहा कनपटिए सेंदूर, अनगरजुक बियाह कनपटिए सेंदूर। अब हलो कौन चीज की बियाह हलो, अब ओकरा मन ना हलो, बेमन से विवाह शादी कर लो, देना हलो मांग में सिंदूर, दे दलको कनपटिया में, यानी बेमन से किया गया काम, जो काम जो वो मन से नहीं किया जाता है वो किसी तरह से इसी तरह से होता है। अधध कुंडी महुआ गुंडी, यानी कम मजदूरी देने पर काम भी वैसा ही होता है, है ना, कि अधध कुंडी महुआ गुंडी, यानी जिस तरह से पैसा देवे वैसने काम होतो, ठीक है। गुमन मुहा सर्वनाश करे, ए, गुमन मुहा सर्वस नासे, यानी जो चुपचाप रहने वाला व्यक्ति जो होता है वो कब आपको धोखा दे दे ये आप सोच भी नहीं सकते, है ना। तो यही बोला गया गुमन मुहा सर्वनाश कर नासे, सर्वस नासे, यानी चुपचाप व्यक्ति जो रहने वाला होता है वो काफ़ी खतरनाक होता है। आपको हो सकता है कि सामने वाले से लग रहा होगा कि वो कुछ नहीं करेगा, लेकिन कब उसको आप, कब आपको धोखा दे करके चला जाएगा और कब आपको बड़ा आघात पहुंचा देगा ये आप सोच भी नहीं सकते। घारे भात तो बाहरे हूँ भात, यानी अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया कि यहाँ पे अभी हमने बो, हमने बोल, उसको बोला कि खा लो, यहाँ पे नहीं खाया, बाद में घूम करके फिर आया, बोला कि ना दे, तो वही चीज़ वहाँ पे एक, वहाँ पे हमने दूसरा चीज़ बताया था, है ना, कि कोई भी जो सामने हो उसका महत्व मिल होना चाहिए। यहाँ पे घारे भात तो बाहर हूँ भात, यहाँ कहने का अर्थ है कि अगर आपका घर में सम्मान है तभी बाहर में भी सम्मान मिलेगा, और अगर घर में सम्मान नहीं मिल रहा है तो उस व्यक्ति को बाहर में भी सम्मान नहीं मिलता है। इसलिए अगर आपको सम्मान पाना है तो पहले घर में सम्मान पाइए, फिर बाहर में सम्मान मिलेगा आपको। अगला है जिंदे भोज तंदे सोच, यानी हर वक्त लाभ ही लाभ देखना, यानी जन जिधर मन किया उधरे सोच हो गया, यानी जंदे भोज तंदे सोच, यानी हर वक्त लाभ ही देखना। गाछे कटहर ओठे तेल, अब हो ना कि शादी भेल ना हो ओकर पहले होलो कि हम अपन बुतरू के नाम ई रखब, हम अपन बुतरू के नाम मंगरा रखब। अरे भाई शादी होले ना तो पहले शादी हो तो तब ने तू बुतरू के नाम सोचियो। तो वही कहावत है गाछे कटहर ओठे तेल, कटहर अभी गाछे में हो तब तक पहले सोच ले कि ना कटहर वाला लट्ठा उट्ठा लग जीतो, इसलिए ओठ में तेल उल लगा ले, खैबी तो लट्ठा लेट जीतो। तो यानी अत्यधिक कल्पना कि सबके लिए धोखा का पात्र बनता है। कोई भी चीज़ का कल्पना पहले नहीं करें, पहले उस कार्य को होने तो दें। तो ओकरे कहावत है गाछे कटहर ओठे तेल। अगला है झार गुने झींगा और बाप गुने पूता, झार गुने झींगा, झार गुने झींगा और बाप गुने पूता, ठीक है। झार गुने झींगा, यहाँ पे झार किसको बोला गया जी? तो देखते होंगे जो लत पात होता है ये इस तरह से आपने एक क्या है कि किसी गाछ का पेड़ का डाली आप ला करके डाल दिया, यहाँ पे जो लत चढ़ा तो वो क्या है कि झींगा वहां पे अच्छा से फलेगा। बाप गुने पूता, और जिस तरह से आपका पिता होगा उसी तरह से आपके गुण पे यानी आपके परिवार का प्रभाव जो आपके ऊपर में जरूर पड़ता है। हो सकता है कि अपवाद अलग बात है, कुछ अपवाद ऐसे होते हैं जिनके पिता बहुत अच्छे होते हैं लेकिन बेटा देखिएगा एक नंबर के लतखोर, तो बहुत ऐसा हो वो है, तो ऐसा होता है। लेकिन सबके कुछ कुछ ऐसा देखा गया कि पिता का गुण जो वो उनके बच्चों पर देखने को मिलता है, तो खानदान या वंश का प्रभाव पड़ता ही है। अंधार गुरु बहिर चेला, गुरे मांग तो, गुर मांगे तो दे ढेला।
यानी आंधर गुरु बहिर चेला, मांगे गुर त दे ढेला, यानी अव्यवस्थित, किसी भी तरह से सही ढंग से व्यवस्था नहीं होना, है ना, कुछ भी उल्टा पुल्टा इधर उधर होना। धरा बांधा बिहा और मन सरदा सांधा, धरा बांधा बिहा और मन सरदा सांधा, यानी विवाह शादी में रजामंदी जरूरी है, कोई काम जबरदस्ती बेस नहीं। यानी कोई भी काम में जो वो एक दूसरे का ए, रजामंदी यानी दोनों का दोनों का उसमें समर्थन होना आवश्यक होता है। कोई भी काम जबरदस्ती से अच्छा नहीं होता है। वो देले बरदा खरी ना खाए, रातें कोल्हू चाटे जाए। अभी हमने थोड़ी देर पहले इसका एक और एग्जाम्पल बताया था, है ना, देले बरदा खरी ना खाए, जब दे रहे होंगे तो उस समय खरी रहे। खास करके ये सब दामाद सब इस ये सब काम करूँ तो बहुत ज़्यादा दामाद सब ससुराल गलतू तो एकदम भूखे तू, लेकिन कहतू ना ना बिस्कुट तिस्कुट हम ना खाते, ये सब ना खेबो, लेकिन बाद में पता चलो भूखे भूखे हो, बाद में ना मिलने तो कुछ खा जितलू, लेकिन अभी वहाँ पे की हो कि दिखाना हो, अपन स्टेटस भी तो बरकरार रखना हो, तो ओकरे यहाँ पे बात करल गेल है। चाहे झूठा अहंकार करना, है ना, झूठा सम्मान पाने की कोशिश करना, बाकी के अंदर से की हो से सब जानो तू। नाम गह गह फेंचा राजा, यानी ऊंची दुकान फीकी पकवान कहा गया ना, नाम गह गह और फेंचा राजा, वही है ऊंची दुकान फीकी पकवान। क्लियर हो गया। मंगनी चीज चेको सवाद, यानी मुफ्त की चीजें जैसी भी हो अच्छी ही होती है, मंगनी चीज चेको सवाद। ढेर संगी भेड़ी पोकाय मोरे, ढेर संगी भेड़ी पोकाय मोरे, यानी बिना काम के लोगों की भीड़ परेशानी का कारण होता है। ठीक है, तो ढेर संगी भेड़ी पोकाय मोरे, यानी ज़्यादा जो भीड़ भाड़ वाला होता है, आप इसीलिए आप चार मित्र ही बनाइए, लेकिन आप अच्छे मित्र बनाइए, ना कि उसके बजाय बीस आपने थोड़ा थोड़ा ज्ञान वाला मित्र को बना लिया, लेकिन वो आपके लिए हानिकारक है। आप चार मित्र बनाइए मात्र, लेकिन वो अच्छे होने चाहिए, सभी के गुण अच्छे होने चाहिए, लोगों की मानसिकता अच्छी होना चाहिए, लोगों की सोच अच्छी होना चाहिए, तो वो आपको चार लोग ही जो है वो ये बीस पर भारी पड़ जाएंगे। तो यही यहाँ पे बोला गया है, ढेर संगी भेड़ी पोकाय मोरे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। बिहा गेले झमड़े नाच, यानी समय बीतने के बाद कुछ भी अच्छा नहीं लगता है, है ना। बिहा गेले तो झमड़े नाच, झमड़े नाच, यानी समय बीतने के बाद में कुछ भी अच्छा नहीं लगता है। हंसुआ चिन्हे मरा मरंडा, तो आप क्या कि हंसुआ से धान काटने के लिए गए, वहां पे धान के जगह पे क्या कट रहा है, क्या हंसुआ पहचानेगा क्या? घास आ रहा है, मर, मर, मरंडा आ रहा है, तो सबको वो काटते चला जाएगा। आप जिस चीज़ को उसको काट दीजिएगा हंसुआ थोड़ी पहचानेगा। यानी वही कहावत है, कानून कोई नहीं, कुछ नहीं देखता कि वो व्यक्ति अमीर है या गरीब है। हालांकि ये कहावत तक ही ठीक है, कहीं कहीं पे ये काम आ जाता है, है ना। ये अमीर और गरीब वाला कहावत यहाँ पे थोड़ा सब जगह ठीक नहीं लगता है, लेकिन फिर भी कानून आज भी जिंदा है, है ना। ये बोल सकते हैं कि कानून आज भी जो वो जिंदा है, और लोगों के पास में कई बार एक कानूनी जो होता है वो अंतिम सहारा देखने को मिलता है।
बोड़ बोड़ दादा बोहाय गेला और गधा कहे कते पानी। बोलते दूर मर्दे, सब सब आ, मतलब बड़ा बड़ा आदमी से काम ना होलो, हमनी जैसन से काम नहीं होलो तो तोर से ही होतो। तो वही वो लोग है कि बड़े बड़े लोगों की समस्या का समाधान नहीं हुआ और छोटा व्यक्ति वहाँ पे हिम्मत धर रहा है। कहावत मान सकते हैं कि अगर हाथी हाथी वहाँ पे काम कर रहा था, हाथी वहाँ पे नहीं हुआ, वहाँ पे गया कि एक चूहा गया और बोलता कि ए, क्या हम कोशिश करें क्या एक बार, तो बोलते दर मर दे, जब हाथी से ना होले तो तोर से कहाँ से होतो। तो वही कहावत है, यानी बोड़ बोड़ दधा बोहा गेला और गधा कहे कते पानी। तो गधा पूछ रहा कि आखिर में कितना पानी है बताइए तो सही। तो बोलते बढ़िया बढ़िया जे हलथू सब बोह गलथू और तुम अब रिया पूछे ले कि कते पानी। अगला है सही सरीसेक तीन पात ढाक के तीन पात, तीन पात। तो यहाँ पे कोई बदलाव नहीं, फिर वही पुरानी बात को लेकर बैठना, यानी कोई बात घुमा फिरा करके आप वही बात को लेकर ले आए, है ना, ये सारी चीजें। माछी खोजे घाव और मुदे खोजे दाव, है ना, यानी दुश्मन से सावधान हमेशा रहना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से माछी हमेशा घाव खोजता है उसी तरह दुश्मन आपका जो वो हमेशा दाव देखता है, आपको ये, ये ताक लगा करके बैठा रहता है कि कब आप उसे मौका देंगे गलती करके, और वो आपको पीछे खींचने का प्रयास जो वो कर लेगा और वो सफल हो जाएगा उसमें। अगला सवाल है पहनो चिन्ह बिहने धान, यानी अति महत्वपूर्ण व्यक्ति का स्वागत करना अनिवार्य है, है ना। पहनो चिन्ह बिहने धान, बिहने धान यानी बिहन के धान, है ना। न्योतल कुटुंब बाघ बराबर, यानी आमंत्रित लोग जो होते हैं वो सम्मान के हकदार होते हैं। किसी को अगर आप आमंत्रित किए हैं तो उसको सम्मान देना ये आपका हक है और उसे हमेशा हक, हक दीजिए, सम्मान, सम्मान जरूर कीजिए, है ना, नहीं तो फिर अगला बार कुटुंब ना आए थुन, ठीक है। बैसी खैलें नदी के बालुओं कम पड़े। हुआ क्या कि आपने, आपके पिताजी नौकरी कर रहे थे, उनको मिला पेंशन के रूप में मिल गया, मान लेते हैं जो भी मिला 5 लाख 10 लाख जो भी मिला। पुत्र को आ गया कि अरे पिताजी को तो 10 लाख रुपया मिला है, अब हमको क्या करना है। बेटा कुछ नहीं कर रहा है, खाता जा रहा है खाता जा रहा है, पता चला दस, दस लाख ये धीरे धीरे खरक गया, अब उसके पास कुछ भी नहीं बचा। तो कहावत है कि वैसी खेलें तो नदी का बालू भी कम पड़ने लगता है, समुद्र का पानी भी कम पड़ने लगता है, है ना। वैसी खेलें तो नदी के बालू कम पड़े हैं। तो वही है, बिना आमदनी के अनावश्यक खर्च करना ये उचित नहीं होता है, वो आपको आगे चल करके धोखा साबित होगा। छुछुआ मार हाथ गंदाए, नहीं बोलते कई बार कि यार ये करके मतलब छुछुंदर मार के हाथ गंधवेला काम ना करबो, यानी छोटा काम बड़ी हानि होना, है ना। तो ये छोटा काम, छोटा मोटा काम ना करबो, छुछुंदर मार के हाथ गंधाना। बाघे का अगुआ फेंकाए, यानी आने वाली विपत्ति की सूचना देना, बाघे का अगुआ फेंकाए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपत्ति, ए, आने वाली विपत्ति का की सूचना आना। देख ले जनिया पितियान सास, कई बार आपने घर में आपने ये बात सुना होगा, है ना। परिचित से का अपरिचित जैसा व्यवहार करना, आप उसे पहचान रहे लेकिन फिर भी अनजान बन रहा है, तो वही कहा ना, देखने जानिया पितियन सास, तो यानी अपरिचित होने पर भी वो अपरिचित जैसा व्यवहार करना। गाछे चढ़ाए फेड़े देव, यानी आगे बढ़ा करके आपको पीछे से धोखा देना। गरजे से बरसे ना आए, जो ज़्यादा बोलता है वह करता नहीं है, जो गरजता है वो बरसता नहीं है। इसलिए धैर्य रखिए और शांत होकर के काम करते जाइए, आपका जो सफलता है वही गरजा दे, गरज करके पूरा हर तरफ जो वो पूरा माहौल बना देगा। इसलिए आप शांत होकर के, चुपचाप होकर के अपना काम करते जाइए। जिस दिन सफलता आपको मिलेगी उस दिन पूरा दहाड़ता हुआ नजर आएगा और वो शांत ही जो वो आपको दहाड़, एक नए दहाड़ के रूप में दिखे, देखने को मिलेगा। देश गुने भेष, यानी समय उपयुक्त काम किया जाना, है ना। जिस तरह से देश होता है उसी तरह से वहाँ पे अपना भेदभाव या कह सकते हैं कि भेदभाव नहीं बोल सकते, यानी उसी तरह से काम करना चाहिए, उसी तरह से वहाँ पे, यानी जैसा जगह हो उसी के अनुसार से आपको ढल जाना चाहिए। घर आयल है, अब I am not, मतलब पूरा इंग्लिश झाड़ रही तो मार तू एक झापड़, यहाँ घर, घर लगो तो घर में तू इंग्लिश की बोल रही, घर में जैसा नहीं वैसन बोल। आप गए दूसरे जगह, बाहर में निकले तो वहाँ बैठ, ठीक है हिंदी बोल लीजिए। उस दूसरे मान लीजिए अमेरिका चल गए, वहाँ इंग्लिश बोलिए ना, कोई दिक्कत नहीं है। यानी देश गुने भेष, जहाँ पे जैसा उपयुक्त समय है उसी के अनुसार से काम कीजिए। अब वहाँ पे गए, गए आप किसी के मरखी में और आप जो वो वहाँ पे हंस रहे हैं, मारथू मारथू मुँहों पे, क्या कि यहाँ पे जैसन काम हो रहा उस समय पर, जिस तरह का समय है वहाँ पे वैसा काम करो। या तो बहुत बार, बहुत बार देखल गेलो कि हो वहाँ पे शादी और बजा दे रहा मरखी, मरखी वाला मतलब धुन, तो अरे भाई कोई मरल थोड़े ना, वैसन धुन बजाओ कि जो कि शादी वाला उमंग वाला हो, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे बात है। चेका से डेरा हलो तेतर तर बास पैलो, यानी जिस चीज़ से डर रहे थे पता चला कि बाद में स, वही सर, सर सवार हो गया हमारे कपार पे। आपको क्या है कि मैथ से बहुत डर लग रहा था, आपको मैथ से बहुत डर लग रहा था, आगे चल करके ऐसा हुआ कि मैथ पढ़ना आपके लिए अनिवार्य हो गया, मैथ पढ़े बिना आपका काम ही नहीं निकलेगा। बोले ले जे चीज़ से भागो लियो वह चीज़ फिर कपार में आके बास हो गलो। तो वही चीज़ है, यानी जिससे डर गया वही सिर पर सवार हो गया। अगला है आवे आम चाहे जाए लबेदा, आवे आम चाहे जाए लबदा। आपने एक लबदा यानी एक डंटा, डंटा लेकर के आम झाड़ने के लिए गए तो बोले कि जाल दे जे होते होते या तो ऐते आम चाहे जीते लेबदा। अरे लेबदा कौन चीज लगे एगो कोनो कहीं फिर दोसर तोड़ लेबे, यानी कम नुकसान, कम नुकसान का काम, नुकसान का डर नहीं, फायदा उठाना। हो सकता है कि कम नुकसान है यहाँ पे, अगर फायदा हो भी जाएगा तो अच्छा नहीं। जैसे कई बार होलो दू टका के लॉटरी टिकट हलो, दू टका के लॉटरी टिकट हलो और एक हज़ार ओकर में निकलतलो, चल ने भाई दू टका के बात है, की बात की दिक्कत है, अगर दू टका चलिए जेते तो कोई दिक्कत नहीं, ज़्यादा थोड़े जा रहे, लेकिन अगर जीत जेबै तो एक हज़ार टका आयु जीते दू, दू टका में। तो वही चीज़ है, आवे आम चाहे जाए लेबदा, यानी अगर हो गया तो आम आ गया तो फायदे फायदा है, नहीं तो लेबदा टूट जाएगा तो कौन सा हमको पैसा लगाए लबदा, फिर तोड़ लेवे दोसर।
अगला सवाल है, बांस बोने डोम काना, यानी किंग कर्तव्य विमूढ़ होना, यानी किसको लें किसको छोड़ें। कई बार आपको चार आदमी मिले हैं और जाना हो बैठक तिलक में, अब चारों आदमी हथू बढ़िया बढ़िया और तोरा जाना हो वहाँ दुए आदमी। अब बोले ये बा ककरा लगियो, एकरा नहीं लगले तो ओकर मुँह फूल जितो, ओकरा नहीं लगले तो ओकर मुँह फूलतो। तो ओकरे यहाँ पे बोला बोलल गेल है बांस बोने डोम काना, यानी किंग कर्तव्य विमूढ़ होना, किसको लें किसको छोड़ें समझ में नहीं आ रहा है, है ना। तो ये सारी चीज़ आपको याद रखने हैं। सोनरे सौ तो लोहरे एक, यानी बड़े लोगों का जो बदला होता है वो जबरदस्त होता है, यानी सोनार का सौ चोट और लोहार के एक चोट, ये कहावत सुने ना आपने, तो वही बस वही वाला है। चिन्हल चोर जान मारे, यानी अपने लोग ही जो होते हैं वो ज़्यादा नुकसान करते हैं, क्योंकि आपको भरोसा उस पर ज़्यादा होता है, आप उस पर कभी शक नहीं कीजिएगा, इसीलिए वो नुकसान भी आपको ज़्यादा पहुंचाते हैं। ऐसन जगह बैठ जे केव ना कहो उठ, और ऐसन बात बोल जे केव ना कहो झूठ। कहावत है कि आप ऐसी जगह बैठिए जो कि कोई व्यक्ति आपको आकर के उठाए नहीं, और ऐसी बात बोलिए जो कि कोई भी व्यक्ति आपको झूठ नहीं बोले कि वो व्यक्ति जो वो झूठ बोल रहा है। तो वही बोला गया कि ऐसन बात, ऐसन जगह बैठ जे कोई ना कहे उठ, और ऐसन बात बोल जे केव ना कहे झूठ। तो ये सारी आपको याद रखना है। तो इसका अर्थ क्या हुआ, उपयुक्त काम करना चाहिए, यानी जो उपयुक्त होता है वैसा काम कीजिए जो कि आपको कोई कभी गलत नहीं करे। पीठे मार मुँहे चूमा, पीठे मार मुँहे चूमा, ठीक है। तो वो एक, एक इसका और भी है, मुड़ मार के मुड़े चूमा। तो विश्वासघात करना और फिर कह सकते हैं कि बाद में जो वो आप उसके सामने में अच्छा दिखावा कर रहे हैं या तो उसको फुसलाने का प्रयास कर रहे हैं, तो पहले आपने गलती कर लिया तो पीठ पीठे मार और मुँहे चूमा, यानी पीछे राम राम बगल में छुरी कहावत है ना, राम राम बगल में छुरी, यानी पहले उसे धोखा दे देना और बाद में उसके साथ में अच्छा बर्ताव करना। लगे घास और ठेंगो ए, ठेंगे पानी, यानी बेमन से किया हुआ काम। अब लगे घास, लगी से घास काट रहो, कते बढ़िया कटे तो ना कटे तो ठोंगे पानी, अब ठोंगे पानी भर में की हो तो ठोंगे पहले बिला जीतो, तो वो काम यानी बेमन से काम करना। ना पाखन सीझे ना मूर्ख बूझे, यानी मूर्ख लोगों को जल्दी बात समझ में नहीं आती है, उसको समझा करके फायदा नहीं, इसलिए उस समय से वैसे जगह पे आप साइड हो जाए वही बढ़िया है, नहीं तो चिल्ला करके अपना ये खत्म कीजिएगा। ढाके कागू बेनी बा, बेनी बाजा, यानी बड़े लोगों के सामने छोटे की नहीं चलती। ढाके कागू बेनी बाजा, यानी बड़ा जहाँ पे, अब कई बार होता है कि वहाँ पे बड़ा बड़ा डीजे लगल हो, अब वहाँ पे ढोल के ढोल के की वैल्यू हो, वहाँ पे ढोल के वैल्यू ना हो, यहाँ पे डीजे लगल हो तो फिर वहाँ कहाँ कहाँ काम है, तो यहाँ पे छोटा ढोल यहाँ पे कोई वैल्यूए ना हो, है ना। यहाँ पे छोटा ढोल जे बज रहा हो, अब बजवे ला कोई मतलब ना हो कि तू बजाते रहो और हमरा कोई मतलब नहीं, है ना। तो ढोल ढोल यहाँ बजा रहा थू, लेकिन कोई यहाँ यहाँ सब डीजे जगह थू।
तो यही बात है, ढाके का आगू बेनी बाजा। चोरे का आगू ताला और बेईमाने के आगू केवाला, यानी चोर के आगू में ताला, बेईमान लोगों के आगे सब बेकार होता है। वो अपना दिमाग लगा लेते हैं। लोगों ने कहा कि सीसीटीवी कैमरा आ जाएगा तो चोरी नहीं होगा। सीसीटीवी कैमरे को ऑफ करने को लोग दिमाग लगा लिए, कैसे इसको ऑफ करना है वो भी पता है। नहीं तो ऐसा वो हेलमेट लगा लेगा, मास्क पहन लेगा, ऐसा मुख ढक लेगा, लीजिए अब सीसीटीवी कहाँ जाएगा। तो उसका भी दिमाग है उन लोगों के पास, है ना, सबके। तो वही कहावत है कि चोर के आगू ताला, कितनों बड़ा ताला लगा लीजिए वो तोड़ देगा, और बेईमान के आगे कितनों बड़ा केवाला हो वो खराब खत्म कर देगा। वही कहावत है यहाँ पे। हुरसक पिंधना ढीढ़ा ऊपर, यानी जबरदस्ती काम करना अच्छा नहीं होता है। तो वही कहावत है, हिरसक पिंधना ढीढ़ा ऊपर, यानी जबरदस्ती काम करना अच्छा नहीं है। अगला है 10 मिली करा काज, हारले जीतले नखै लाज, यानी मिलजुल करके किया हुआ काम जो वो अच्छा ही होता है, है ना। चलिए, डहरे पैलों कमार ए, फार पाइन दे हमार। यहाँ पे है कि डहरे पैलों कमार, कमार यहाँ पे जो वो लोहा, लोहा का जो काम किया करते हैं उनके बारे में। फार, फार बोलते हैं कि जो हर का, हर का आगे का जो लोहा का बनता है ना, पाइन दे, यानी उसको चोक कर देना हमार। तो मिल लो रास्ता में, तो यानी जरूरत, जरूरत हो मिल लो तो तुरंत आ लो। जैसे नौवा देख लें दाढ़ी बाढ़े, नौवा देख ली तो तुरंत बोले हमार तनी दाढ़ी बना दे, ओकर पहले याद ना हो, यानी सामने देखने पर उसके याद आना। तो उसको जब आपने अचानक से सामने देख लिया तो आपको वो सारी बातें याद आ गई। दूरे हले बोर और कन्या के माय पीपर पीछे गेल, दूरे हले बोर और कन्या के माय पीपर पीछे गेल, यानी जरूरी काम की पहचान नहीं कर पाना। और घरे नहीं कहावत है कि घरे घरे में बेटा के बियाह हेल और गेल हले साढ़ू बराती, यानी घरे में बेटा के बियाह हलो और गेल हलो साढ़ू बराती। तो वही कहावत है, यानी जरूरी काम की पहचान नहीं कर पाना। घरे भूंजी नाय और देहरी में नाच, घरे भूंजी नाय, भूंजी भांग नाय और देहरी में नाच, यानी अत्यधिक फुटानी करना, खाने के लिए जुट नहीं रहा और बड़ा बड़ा बात डिंगा कर लो कि ऐसे है वैसे है, हम वो करते हैं ये करते हैं, लेकिन वहाँ गरम पता चलो कि कुछ ना हो। अगला है पींधे कर सादा ओढ़े कर सादा, जे निभ बाप दादा। तो कहावत है कि पींधे सादा ओढ़े कर सादा, जे निभ बाप दादा। कहावत आपने सुना होगा, सादा जीवन उच्च विचार, यानी पींधे कर साड़ा ये सादा ओढ़े सादा, जे निभे बाप दादा, यानी जो आपके माता ए, बाप दादा से चलता आ रहा है, जो आपको अच्छे से और एक चल रहा है, और कुछ वैसा काम कीजिए जो आप एक बाप दादा तक भी आप उस तरह से सही तरीके से चल पाएँ। ऐसा नहीं करके रख दीजिए कि बेटा सबको आ, आकर आने के बाद पछतावा होना पड़े कि बाप ने हमारे लिए तो कुछ रख ही नहीं दिया, सब तो पहले से खेत बाड़ी सब बेच दिले थे।
तो वह तो बदला भी वह तरी निकालतू कि हमर खातिर नहीं रख देने तो हमहू बदला निकालबो। कई जगह इस तरह देखने को मिलता है। धरले चोर ना तो गगाए मोर, धरले चोर ना तो गगाए मोर, धरले चोर ना तो गगाए मोर, यानी पकड़े गए तो चोर, नहीं तो फिर साधु। चोरी च-, ए, चोरी करते समय धरा गलो तब तो ठीक हो, और ना तो फिर गरिएते रहो। चोर के की मतलब गारियर गारियर उ सब से गारियर अगर कहीं शराब लगले चोर के तो चोरिए न करतल उ सब। पीठे के भाई गैठे के सोना, यानी सगा भाई जो होता है वो सोना से कम नहीं होता। पीठे के भाई गैठे के सोना, यानी सगा भाई जो होता है वो सोना से कम भी नहीं होता है। मरद और बरद समान। अब यहाँ पे बरद मतलब जानवर वाला से यहाँ पे कल्पना नहीं, तुलना नहीं किया गया है। ये दोनों का एक मेहनत जैसा, समान मेहनत जैसा है ना, एक जैसा मेहनत करने वाला से यहाँ तुलना किया गया है, ठीक ना। इसीलिए बोला गया कि मर्द और बरद जो वो समान होता है। कहाँ पे? मेहनत करने के आधार पे, दूसरे जगह पे नहीं। चलिए, काम ना काज के दुश्मन अनाज के, यानी बिना परिश्रम के खाना, है ना, बिना परिश्रम के खाना ना बोलते हैं कि काम ने काज के दुश्मन अनाज के, ले बैठ के बैठ के खाए रहो खाली। चोरे के दाढ़ी खटका, यानी चोर को स्वयं पर शक रहता है, या चोर के दाढ़ी तिनका, है ना। तो यहाँ पे खोरठा लगो तो खैरका हो तो तिनका जगह में। हाव भाव करे बढ़िनिया और फूंक मार पिए कुम्हनिया। अब देखिए यहाँ पे कुम्हार को भी नहीं छोड़ा जा रहा है, यहाँ पे हर जाति को लपेटा गया है। इसमें से जादव, जादव का भी आता है, हर जाति का ए, घर धो, धोबी है, तो सब जाति में लगभग बोले ना कि कितना जाति का हम नाम नहीं ले सकते यहाँ पे, लेना भी ठीक नहीं है, ये सब बातें अच्छी भी नहीं है, लेकिन लगभग सब जातियों में आपको एक जो वो कहावत आपको मिल जाएगा और मुहावरा मिल जाएगा लगभग सभी जातियों में, ठीक है। और उन चीज़ों को हम अगर ए, हम एक जगह तो ला भी नहीं सकते, है ना, एक जगह पे नहीं, अलग अलग जगह है, लेकिन आपको जब अगला पार्ट आएगा तो वहाँ पे भी आपको कई सारा देखने को मिलेगा। तो वही है, काम करे कोई और परिणाम मिले किसी और को, यानी हाव भाव करे बढ़िनिया और फूंक मार पिए कुम्हनिया, यानी मेहनत कर रहा है कोई और उसको फल उठा करके कोई दूसरा आदमी ले जा रहा है। दिन रात तैयारी आप कर रहे हैं और नौकरी कोई और और व्यक्ति ले रहा है। समझ गए होंगे बाकी की चीज़ें आपको तो अच्छा से समझ में आ गया होगा, बाकी चीज़ें समझाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अगला है, सांझे के पानी और पहुना दुइयो ना जाए। सांझ के पानी एथू ने, पानी तो जल्दी वो छूटतो ना, और सांझ के पहुना एथू तो वह सब जल्दी ना टह, टहकतू हरा से कहतू अब सांझ हो गया, अब कीजिए, अब रुकिए जाइए। तो यानी शाम को आया अतिथि और शाम को आया वर्षा संभवतः नहीं जाता है, तो ये दोनों देर रुक ही जाते हैं ज़्यादातर। तो उम्मीद करते हैं कि आज का सेशन आप सभी को पसंद आया होगा, है ना। थोड़ा सा आज खोरठा का ज़्यादा प्रयोग किया है, कोशिश की है कि चलो भाई ऐसा टॉपिक है, यहाँ पे अगर खोरठा हम नहीं बोलेंगे तो यहाँ पे चीज़ें उतना अच्छा से समझ में नहीं आएगा, लेकिन हम इसलिए मिक्स दोनों मिला करके बोलते हैं ताकि कुछ ऐसे लोग हैं जिनको खोरठा बहुत अच्छे से नहीं सेंस आता है, अच्छे से नहीं समझ में आता है, तो उसके लिए भी हम हिंदी का प्रयोग करते हैं, ठीक है। बाकी खोरठा ऐसा नहीं कि खोरठा आता नहीं मुझे या तो बोलना पसंद नहीं है मुझे, हर चीज़ पसंद है, लेकिन दोनों को हम हमेशा बोलते हैं कि हम मध्यम मार्ग अपनाते हैं, हम बीच का रास्ता हमेशा चुने हुए हैं जो दोनों के लिए सहयोगी हो। ठीक है, बस और कुछ नहीं है फिलहाल के लिए इतना ही। मिलते हैं इसका अगला पार्ट में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।